आई फ्रेंड्स वेलकम बैक आज हम पढ़ेंगे बीएट सेकेंड यहर की सबचेक्ट गाइडेंस इन कांसलिंग का नेक्स टॉपिक ठीक है जो है निर्देशन के प्रमुक कार्य ठीक है जेरान तथा रिक्षियों के अनुसार निर्देशन निमलिक आठ कार्य करते हैं ठीक ह तो जो है अपनी योगयताऊं अभिरुची यो रुचीं तथा अभिरत्यों की जाणकारी राप्त करने में सहायता पहुँचाता है निर्देशन ठीक है फिstarter कि साहता इस उधेश्य से इस उधेश्य से करना जिए फ्रिवरित्यान है उप्रवरित्या है इस समझे और सुई श्मताएं हैं उनके संदर्व में जो इंसान है वो अपनी आकांशाओं को जान पाए और उस कारे में उसकी साहधा हो पाए ठीक है व्यक्ति को ऐसे अफसर मौके प्राप्त कराना जिससे जो है वो अपने कार छेत्र और शिक्षक प्रयासों के जो विश्य हैं उनमें और कि कि विकास में विक्ति की सहायता हुपाएं विक्ति को ऐसे अनुभावव प्रापत कराना जिन में उसकी त्यों नेड़ना है सकती है उसमें विर्द्धी हो सके याने कि वह बढ़ सके उन्हें विकास हो सके थिक है व्यक्ति की इस प्रकार सहायता करने चाहिए जिससे की वे अच्छा आदमी बन जहें जितनी उसमें चंटाए ठीक है और व्यक्ति को जादा से जादा आत्मनिर देशित करने में सहायते देने यानि कि अपने आप से वा अपने निर्देशन कर पाएं इतनी जह है सहायता प्राप्त कराना अता यह सपष्ट है कि निर्देशन के अंदर से विक्ति की सहायता का सहायता इस प्रकार से की जाती है जिससे वह यथा संभव यानि कि जितनी भी पॉसिबल है हद से हद संभव जो है उस सारी अदिश्टियों से अपनी समताइं हैं जो उनका विकास कर पाएं निर्देशन व्यक्ति में जो नीत संभावनाएं होती हैं उसके अनुसार जो है उसके पूरे विकास पर बल देता है निर्देशन की प्रक्रिया का संबंद जो है वो जीवन से है और जीवन में प्रक्ति के जो विकास होते वो अप्चारिक भी होते हैं यानि की फार्मल और अनप्चारिक भी होते हैं यानि की इनफार्मल तो इस प्रकार से जो है निर्देशन भी दो प्रकार का हो सकता है अप तो आज की वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग